हेलो बच्चों, मैं आपका AR sir Keystone coaching centre का डायरेक्टर। अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे सॉइल प्रोफाइल्स। क्या स्टार्ट करेंगे बच्चों? सॉइल प्रोफाइल्स, यानी जो सॉइल कितना प्रोफाइल में कितना लेयर में पाया जाता है। ऊपर से हो रहा है डिकम्पोजिशन, नीचे से हो रहा है वेदरिंग। यही चीज़ मैं आपको सॉइल का स्टार्टिंग से बताया जा रहा हूँ। बट देखिए, मैं थोड़ा प्रैक्टिकली एक डायग्राम बना रहा हूँ और इस डायग्राम से कितना क्लियर हो पाता है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। लेकिन हाँ, स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं सॉइल प्रोफाइल्स। देखिए बच्चों, अगर मैं एक फॉरेस्ट में जाऊं तो आपको पता होगा सबसे ऊपर का हिस्सा में जहां पर प्लांट्स रहेगा, एनिमल्स रहेगा और उसका डेट्राइटस वगैरह नीचे पड़ा हुआ रहेगा, यानी हो सकता है इसमें लीव्स हो, हो सकता है इसमें ट्विग्स हो, यानी टहनी हो, हो सकता है प्लांट्स का ब्रांच हो, हो सकता है फ्लावर्स हो। तो ये सब के सब डेट्राइटस या फिर लिटर में आ गया। यानी डेट्राइटस में क्या क्या हो सकता है बच्चों? डेट्राइटस में हो सकता है फ्लावर, हो सकता है लीव्स, डेट्राइटस में हो सकता है ट्विग्स। तो ये आपका डेट्राइटस में वहां पर पड़ा हुआ है। उसके बाद इसी लेयर को जहां डेट्राइटस वगैरह होता है, इसी लेयर को जहां लिटर होता है, इसको हम लोग बोलते हैं ओ वन या फिर ए डबल ओ या फिर zero one A double zero. तो zero one A double zero ये डेट्राइटस या फिर लिटर वाला लेयर है। अगर मैं बात करूं उसके बाद आपको पता हो, उसके बाद बनता था डफ, मतलब ये जब फ्रेगमेंटेशन होगा इसका, टूटेगा फूटेगा तो फिर डफ बनेगा। ये सब टूटने के बाद डफ बनता है। डफ पार्शियल डिकम्पोज्ड होता है। डफ वाला लेयर को हम लोग बोलते हैं ए जीरो या फिर जीरो टू। क्या बोलेंगे बच्चों? ए जीरो जीरो टू। ये ये वाला लेयर है जहां डफ पड़ा है। अब आपको पता है डफ आगे जाके कैटाबॉलिज्म हो रहा था और इससे बन रहा था ह्यूमस। क्या बन रहा था बच्चों? ह्यूमस। तो इसमें ह्यूमस कंटेंट ज्यादा है, मिनरल्स कम है, क्योंकि मिनरल्स जो आएगा वो रॉक से आएगा। कहां से आएगा बच्चों? रॉक से आएगा। और रॉक से आएगा तो रॉक्स तो अभी नीचे है, यहां पर ह्यूमस। तो अब देखिए यहां पर ह्यूमस है, यहां आपका मिनरल्स कम है। इसको हम लोग बोलते हैं humus is greater than mineral. यहां पर ह्यूमस ज्यादा है इस लेयर में और मिनरल्स कम है, इसको बोलते हैं ह्यूमिक जोन। क्या बोलेंगे बच्चों? ह्यूमिक जोन, मेलेनाइज्ड जोन या फिर इसको डार्क जोन बोला जाता है, क्योंकि इसका कलर जो होता है वो थोड़ा सा डार्क होता है, काला टाइप से होता है, इसीलिए इसका नाम है ह्यूमिक जोन या फिर melanised zone. Melanised melanin pigment, ये थोड़ा सा ब्लैक से रिलेट किया गया है, इसी को बोलते हैं डार्क जोन।
इसके बाद जो लेयर आएगा वहां पर ह्यूमस कम हो गया, मिनरल ज्यादा हो जाएगा, लाइट कलर जोन या फिर लाइट जोन या फिर कलर जोन या फिर जोन ऑफ लीचिंग, यहीं पर लीचिंग होगा। आपको पता होना चाहिए, मैं आपको बता रहा हूं कि यहां से जो है इसमें से ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मटेरियल्स लीचिंग होता है, यानी बरसात में पानी के थ्रू ये नीचे की तरफ जाता है। तो देखिए यहां से मानिए यहां तक, यहां से यहां तक आपका क्या हो रहा था कि यहां तक आपका ऊपर का ही प्रोफाइल्स काम कर रहा था, यानी सिर्फ और सिर्फ डिकम्पोजिशन हो रहा था। फिर हम लोग नीचे से आ जाएंगे तो ये अनवेदर्ड रॉक है, अनवेदर्ड या फिर पेरेंटल रॉक्स, ये बड़ा बड़ा चट्टाने नीचे रखा हुआ है, उसके ऊपर ये पार्शियल वेदर्ड रॉक, ये पार्शियल वेदर्ड रॉक मतलब ये टूटा टूटा चट्टान है लेकिन बड़ा है। फिर उसके बाद था फाइन पार्टिकल्स, क्या है फाइन पार्टिकल्स, क्या है बच्चों फाइन पार्टिकल्स, यानी अगर आप सॉइल को अगर इस तरीके से काटते हैं तो आपको इस तरह का कुछ दिखाई मिलेगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं फाइन पार्टिकल्स ऑफ रॉक्स या फिर स्मॉल सॉइल पार्टिकल्स। तो देखिए मैं आपको हर एक लेयर का, इसको बोलते हैं आर या डी लेयर, अनवेदर्ड रॉक को आर या फिर डी लेयर, ये पार्शियल वेदर्ड को सी, ये बी, ये ए टू, ये A one, A zero, double zero, detritus A double zero आपका हो गया पार्शियल या फिर डफ वाला जोन, इसको हम बोलते हैं ए जीरो, ए वन बोलते हैं ह्यूमिक जोन को, ए टू बोलते हैं आपका लाइट या फिर कलर जोन को, जोन ऑफ लीचिंग को, बी है आपका फाइन पार्टिकल्स ऑफ रॉक्स, आपका सी है पार्शियल अनवेदर्ड रॉक और आर या फिर डी है आपका अनवेदर्ड रॉक। तो बच्चों मैं आपको बता रहा हूं कि हर एक जो अलग अलग प्रोफाइल आप देख रहे हैं, देखिए इसको हम लोग मिला, इसको बोलते हैं ओ लेयर। क्या बोलते हैं बच्चों? ओ लेयर, यानी यहां से यहां आपका हो गया ओ लेयर। फिर आपका ये ए वन और ए टू यानी ह्यूमिक जोन और लाइट जोन, ये मिला के हम लोग बोलते हैं ए वन ए टू को मिला के बोलते हैं ए लेयर। क्या बोलते हैं? ए लेयर। यही है आपका Topsoil. क्या है बच्चों? Topsoil. क्या ये सॉइल है? ना ना ना, सॉइल ये भी नहीं है। सॉइल तो यहां से स्टार्ट हो रहा है, ये तो डफ है, तो यहां से ये हम लोग बोलते हैं यहां से यहां ए वन ए टू यानी ह्यूमिक जोन से लेकर मिनरल्स जोन्स या फिर कलर जोन, यहां को यहां हम लोग बोलते हैं ए लेयर। क्या बोलते हैं बच्चों? A layer. उसके बाद ये वाला आपका फाइन पार्टिकल्स वाला हो गया B layer. Maximum root penetration यहां पर होता है, यानी एक प्लांट जो ग्रोथ कर रहा है उसका मैक्सिमम रूट का पोर्शन यहां होता है, ज्यादातर जड़ उसका बी लेयर। इसको हम लोग बोलते हैं Subsoil. क्या बोलते हैं? Subsoil, यानी top soil A layer, B layer हो गया Subsoil, और नीचे का आप बोल सकते हैं बेड रॉक। क्या बोलते हैं बच्चों हम लोग यहां से यहां क्या बोलते हैं? बेड रॉक।
तो ये हो गया आपका बेड रॉक। सॉइल का हमने तीन लेयर यहाँ पर देख रहे हैं। अगर मोटा मोटा तरीके से देखा जाए तो बच्चों A layer, A one A two को मिला के ये बी लेयर और ये हो गया आपका बेड रॉक। देखिए अलग अलग नाम दिया गया है प्लेस के हिसाब से। पहले हमने बोला डेट्राइटस या फिर लिटर वाला ये, उसके बाद आया डफ या फिर पार्शियल डिकम्पोज्ड, उसके नीचे आया ह्यूमिक जोन क्योंकि यहाँ ह्यूमस ज़्यादा है, मिनरल ज़्यादा है, और नीचे आया ह्यूमस कम मिनरल ज़्यादा, लाइट या फिर कलर जोन, और नीचे आया तो ये आ गया आपका फाइन पार्टिकल्स ऑफ रॉक्स, और नीचे आया तो पार्शियल आपका वेदर रॉक, और यहाँ पर अनवेदर्ड रॉक। तो सॉइल प्रोफाइल्स में हम लोग जो सॉइल देख रहे हैं तो इसमें अलग अलग सॉइल प्रोफाइल्स में मेनली अगर देखा जाए मोटा मोटा तौर पे तो तीन लेयर हमने देखा। लेयर ए, उसमें ए वन ए टू दोनों आ गया, ऊपर ओ लेयर है, लेयर ए को हम लोग बोलते हैं topsoil, subsoil B layer, और लास्ट का हम लोग उसको बोलते हैं बेड रॉक। ठीक है बच्चों, आप लोग इसको नोट कीजिए, ध्यान रखिए। ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं सॉइल प्रोफाइल्स में, तो ऊपर से नीचे के तरफ इधर हो रहा है डिकम्पोजिशन और इधर से इधर हो रहा है वेदरिंग। ये प्रोसेस आप ऐसे देख भी सकते हैं, आप लोग इसको नोट कीजिए। हाँ बच्चों, आप लोग नोट कर चुके होंगे और हमारा यहाँ पर सॉइल खत्म हो जाएगा। खत्म हो जाएगा तो खत्म होने से पहले कुछ चीज़ें और जान लेना ज़रूरी है। जब खत्म हो ही रहा है तो क्यों ना अच्छे से कंप्लीट करें। और इसके बाद शुरू होगा नेक्स्ट लेक्चर में वाटर। क्या शुरू होगा? वाटर। बच्चों, एग्ज़ाम में अच्छा करने के लिए टेस्ट में अच्छा होना ज़रूरी है। अगर आपको पता नहीं होगा तो पता कर लीजिए कि फाइनल खेलने से पहले सेमीफाइनल क्वालिफाई होना ज़रूरी है। तो कोई बच्चा इस गलतफहमी में ना रहे कि सर टेस्ट में अच्छा नहीं नंबर आ रहा है, कोई बात नहीं, सर अच्छा नॉलेज नहीं है, कोई बात नहीं, एग्ज़ाम में फोड़ देंगे। ऐसा नहीं होता है बच्चों। एग्ज़ाम वही फोड़ता है जो फोड़ने लायक है, जो अच्छे से पढ़ा है। अब साल भर मेहनत नहीं किया तो उसके लिए क्या होगा, क्या होगा? एग्ज़ाम में फेल होगा, अगले फिर से नेक्स्ट ईयर उसको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है कि आप लोग अगर नहीं पढ़ रहे हैं तो ये गलती आपको अभी फील हो ना हो, लेकिन एग्जाम हॉल में ज़रूर फील होगा। कोई भी काम अगर कंटिन्यू हो, लगातार हो, निरंतर हो, कंसिस्टेंसी के साथ हो, तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा और बहुत बेहतर मिलता है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जोश में होश खो देते हैं कई बच्चा कि सर तो मस्त पढ़ा ही रहे हैं, क्लास तो ठीक चल रहा है, सेल्फ स्टडी का क्या जरूरत है। बच्चों ध्यान रहे, सर अच्छा पढ़ा रहे हैं, ये सर का गुण है, तुम्हारा गुण क्या है? तुम अच्छे से पढ़ो, ज्यादा मेहनत करो। कम से कम मेरे ख्याल से अगर आपको नीट में अच्छा रैंक लाना है तो कम से कम दिन में मेन क्लास छोड़ के पाँच से छः घंटा रेगुलर पढ़ना जरूरी है बच्चों।
क्योंकि अभी आपको ये चीज़ रियलाइज नहीं होगा, लेकिन जब एग्जाम हॉल में आपको रियलाइज होगा तब फिर आपके पास समय नहीं रहेगा। बहुत सारा बच्चा है इतना हल्के में लेते हैं एग्जाम्स को, वो बोर्ड समझ बैठते हैं सब एग्जाम को। बच्चों मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, हर साल एग्जाम टफ होता जाता है। मैं आपको डरा नहीं रहा हूं, कुछ रियलिटी बोल रहा हूं। मैं खुद फील किया हूं, मैं भी नीट का एग्जाम दे चुका हूं, मैं फील किया हूं ऑलरेडी कि एग्जाम्स को जितना लाइटली आप लेते हैं, मैं ये नहीं बोल रहा हूं बहुत टफ है, वैसे तो यूपीएससी भी टफ नहीं है, यूपीएससी अपने आप में एग्जाम टफ है ही नहीं है। टफ इसीलिए है क्योंकि कैंडिडेट ज्यादा है, पार्टिसिपेंट्स ज्यादा है, एस्पिरेंट्स ज्यादा है। मतलब एग्जाम अपने आप में टफ नहीं है, लेकिन टफ तब हो जाता है जब सीट कम और लड़ने वाले लोग ज्यादा होते हैं। मान लीजिए आपके इधर उधर मुखिया का इलेक्शन हो रहा है, जितना टफ ये मान जितना आदमी खड़ा होता है उतना कंपटीशन हेवी हो जाता है। तो मैं आपको बोल रहा हूं एग्जाम एग्जाम खुद में बहुत भारी नहीं है, लेकिन भाई 20 लाख 25 लाख कैंडिडेट के साथ आपका तकदीर साथ में जुड़ा हुआ है। उसके लिए आपको उनमें से अलग होने के लिए उससे लोगों से कुछ आपको अलग करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि सब सर ठीक चल रहा है सर, फिजिकल केमिस्ट्री गायब हो गया सर, फिजिक्स गायब हो गया सर, ऑर्गेनिक नहीं आ रहा है समझ में, बस बायो आ रहा है, मजा आ रहा है सर, इससे एग्जाम क्लियर तो नहीं होगा, कुछ और हो जाएगा। मैं आपको बता दूं, एग्जाम क्लियर करने के लिए आपको हर पॉइंट में, हर जगह, चैप्टर का, लेक्चर का, हर पॉइंट में आपका बराबर का पकड़ होना चाहिए। बहुत सारा बच्चा है साइंस के नाम पे फिजिक्स गायब है उसका, मतलब वो फिजिक्स को साइंस का हिस्सा ही नहीं मानते। सर साइंस कंप्लीट है सर, अच्छा चल रहा है सर, बेटा फिजिक्स कैसा है? फिजिक्स थोड़ा नॉर्मल है, नहीं चलेगा भाई, ऐसा होता ही नहीं है। बहुत ऐसे ऐसे लोग हैं, ऐसे ऐसे बंदे हैं, बायो में 360 में 360 ला रहे हैं, लेकिन केमिस्ट्री फिजिक्स नहीं हो रहा तो नहीं हो रहा है। तो आपको अभी से मैं सतर्क कर रहा हूं, अगर कोई चैप्टर वीक है उसको स्ट्रांग कीजिए, सब्जेक्ट वीक है उसको स्ट्रांग कीजिए। अगर आपका कैलकुलेशन कम है, मैथ में वीक रहे होंगे आप, उसको ठीक कीजिए। आप प्रॉब्लम्स को पीछे छोड़ के आगे नहीं बढ़ सकते हैं। वो प्रॉब्लम्स बार बार आपको वार्निंग और अलार्म, जैसे होता है ना मोबाइल में, एंड्रॉयड फोन में कभी कभी अलार्म और वार्निंग आता है वायरस का, बार बार आपको दिखेगा वो। हर टेस्ट में आपको पता चलेगा, हर टेस्ट में फील होगा मेरा ये चैप्टर वीक है, मेरा ये सब्जेक्ट वीक है, मेरा ये टॉपिक वीक है। तो आपको रिमूव करने के अलावा और दूसरा कोई तरीका नहीं है आपके पास। उन चीज़ों को रिमूव कीजिए एक एक करके, जो दिक्कतें हैं, प्रॉब्लम्स है। अगर आप ट्वेल्थ के साथ तैयारी कर रहे हैं तो फिर बैलेंस बना के रखिए बोर्ड एग्जाम के साथ। कोई भी बच्चा ये माइंड में जिसका आ गया कि समय बहुत है, वो गायब हो गया, उसका उसका पत्ता खत्म भाई, वो टाटा बाय बाय, उसका इस साल सिलेक्शन नहीं होने वाला है। आप मत सोचिए समय बहुत है, आप ये सोचिए समय कम है, टॉपिक ज़्यादा है।
बहुत सारा मोटिवेशनल स्पीकर आपको लास्ट में मिल जाएंगे यूट्यूब में भर भर के, आपको बोलेंगे एक महीना में कैसे सिलेक्शन ले, और मिलियंस में व्यूज जाते हैं ऐसे यूट्यूबर्स का। वो आपको एकदम ऐसे लगेंगे जैसे कि आलू के भाव आपके पास सिलेक्शन बेचेंगे। वो एकदम बड़ा जोश के साथ टाई वाई पहन के आपके सामने आ जाएंगे, आपको बोलेंगे एक महीने में कैसे नीट कर क्रैक करें, पंद्रह दिन में कैसे करें। हद तक को ये है, मुझे ऐसा लग रहा है अगर जिस दिन नीट है, अगर ये बोल के भी आप यूट्यूब में सर्च करें कि एक दिन में कैसे नीट क्लियर करें, उसमें भी कोई ना कोई ज़रूर वीडियो डाल देगा। और आप और हमारे जैसे लोग उन लोगों को देखते हैं और समय बर्बाद करते हैं। तो बच्चों ऐसा कोई भी चीज़, किसी भी कोई टॉनिक नहीं है भाई। हार्ड वर्क जो है वो टैलेंट से भी ज़्यादा बेहतर है। टैलेंट को निकाल सकता है हार्ड वर्क, लेकिन अगर टैलेंट है और हार्ड वर्क नहीं है तो धीरे धीरे टैलेंट छिप जाता है। टैलेंट को भी हार्ड वर्क चाहिए, कोई शॉर्टकट तरीका नहीं है भाई। अगर शॉर्टकट ही तरीका रहता और वो सच में शॉर्टकट तरीका काम करता तो फिर ऐसा नहीं हो जाता कि कोई चॉकलेट या फिर माने कोई बोल रहा है एक दिन में कैसे ले, तो उसको अच्छे से बच्चा बार बार एक साल में वही देखिए, आधा घंटा का वीडियो, एक दिन में कैसे सिलेक्शन ले, और अंत में वही फॉलो कर लीजिए। ये सब कुछ नहीं होता है, ध्यान रखिए। लोग तसल्ली देने के लिए बहुत आएंगे, तसल्ली दे के भी जाएंगे, क्योंकि हम भारतीयों का एक बहुत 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 बड़ा बुरा आदत है फोकट में एडवाइस देना, जो कि यहाँ आपको इंडिया के इंडिया में जितना मोटिवेशनल स्पीकर मिलेगा मुझे नहीं लग रहा बाहर देश में मिलेगा। तो आपको फालतू के लोग फालतू के बहुत सारे बातचीत करते रहेंगे, मोटिवेट करेंगे, अभी बोलेंगे, आज बोलेंगे, कल बोलेंगे, पर ध्यान रहे आपको अपना लाइफ खुद क्रिएट करना है, सक्सेस का रास्ता खुद बनाना है, मंजिल आप ही को जाना है। आप जिस रास्ते से गुजर रहे हैं वो रास्ता खुद बनाना है आपको। लोग ऐसे ही बोल देंगे, मानिए आपका एग्जाम हो गया, मोटिवेशन देने के लिए कोई ना कोई यूट्यूबर आ जाएगा, कोई बात नहीं अगर आपका एग्जाम क्लियर नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। बात तो है, घर में लोग परेशान हैं, मम्मी पापा परेशान हैं, इतना पैसा लगाया है, इतना ज़्यादा ज्वेलरी, हो सकता है बहुत सारा ऐसा बच्चा हो जो घर का गहना बंदूक रख के घर का गहना को वो गिरवी में रख के तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए तो बहुत कुछ हो गया। यूट्यूब में दस पंद्रह मिनट किसी का वीडियो देखने से क्या हो गया, अंदर आग लग जाएगा, आग लगने के बाद भी जो सच्चाई है वो तो रहता ही है। तो ध्यान रहे, इधर उधर देख के अब दो तीन मिनट के लिए अपने आप को रिलैक्सेशन फील ना कराएं, और मोटिवेशन वगैरह से तो कोई बात नहीं, अच्छा है, लेकिन आपका लाइफ तभी सेट होगा जब आप पढ़िएगा, जब आप जिस जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं, जिस नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं, जिस एग्जाम के लिए फोकस कर रहे हैं, वो आपका क्लियर होना चाहिए। <coughs> आगे आपके ऊपर निर्भर करेगा आप क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, आपको मज़ा आ रहा है, नहीं आ रहा है, ये आपके ऊपर निर्भर करेगा। लेकिन आपको, मैं इसीलिए क्लास को थोड़ा डिले करके आपको ये सब चीज़ें बता रहा हूँ ताकि बच्चा इधर उधर ना भटके। बहुत सारा बच्चा मुझे पता है यार 20-25 लाख बच्चा एग्जाम में बैठेगा, ध्यान रहे 20-25 लाख यहाँ नहीं है बच्चों। उनके साथ कंपटीशन करना और आप रात रात भर mobile, free fire, PUBG games ये वो खेल के सुबह आंख मुंह पूरा लाल है और आप, आपको चेहरा से लग रहा है आप डॉक्टर हैं। स्टेथोस्कोप आपका हाथ में, गले में क्या हाथ में भी नहीं ठीक लगेगा, ऐसा आदमी बना है डॉक्टर बनने के लिए। तो ऐसा नहीं होता भाई। मैं, आप मुझे अनसब्सक्राइब कर दीजिए, it doesn't matter, but जो रियलिटी है वो मैं आपको बोलूँगा, मैं आपको ज़रूर शेयर करूंगा। ऐसा होता नहीं है। अभी से सीरियस हो जाइए, सतर्क हो जाइए। जितना समय है कम समय है। एक साल ड्रॉप ले लिया कोई बात नहीं, अगला साल के लिए अभी से रेडी रहिए। ये नहीं कि सिर्फ फिर आगे लास्ट में जाकर रोना धोना बार बार, ये गलती बार बार करने से कितना गलती कीजिएगा आप। क्या लाइफ में हमारे पास कितना सारा ऑप्शन है यार। गलती गलती करोड़ों कीजिए ना, क्या गलती का कोई एंड है इधर? कितना गलती हो सकता है? इस बार मानिए ये हो गया, अगले बार ये हो गया, परसों वो हो गया, पापा का डेथ हो गया, मम्मी का डेथ हो गया, ये हो गया, बाइक नहीं है, गाड़ी नहीं है, पैसा नहीं है, जॉब नहीं, गलती का तो भाई कमी नहीं है। आप कोई भी निकाल के एक्सक्यूज निकाल दीजिए, लेकिन जिंदगी आपका पीछे जा रहा है। सच्चाई तो ये है। हाँ, बहुत अच्छा है। अगर आपको लग रहा है कि मुझे सेटल होना है तो खुद सेटल कीजिए। ऐसा नहीं कि बैठ बैठ के बस दुआ कर रहे हैं कि मेरा ऐसा हो जाए, पेपर ऐसा हो जाए। किसी के साथ दुनिया में ऐसा नहीं हुआ है, क्योंकि जो नेचर है, जो जो ऊपर वाला वो भी गलत नहीं करना चाहता ना यार। जो तैयारी किया, आप क्या सोचते हैं कि आप बैठे रहे यार आपका पेपर अच्छा हो जाए, तो जो तैयारी करके उससे आपका रैंक आगे हो जाएगा, तो ऐसा थोड़ी गड़बड़ी करेगा। आप चमत्कार भी आप कर सकते हैं। एपीजे अब्दुल कलाम ने क्या कहा कि आप भविष्य नहीं बदल सकते हैं, अच्छी बात है, लेकिन मेहनत तो कर सकते हैं ना। हाँ, तो मेहनत कीजिए, भविष्य खुद बदल जाएगा। आपसे जितना हो रहा है उतना कीजिए। एक एक चैप्टर का क्वेश्चन चार चार पाँच पाँच छः छः क्वेश्चन टॉपिक से, जो टॉपिक चल रहा है उसका क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, जो नहीं चल रहा है उसका ज़्यादा सॉल्व कीजिए। कि जो नहीं चल रहा है टॉपिक्स, जो टॉपिक ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका है फिजिक्स में, मानिए वेक्टर आपका खत्म हो गया अभी, मानिए आपका वेक्टर खत्म हो गया है, आपको आधा एनएलएम पढ़ा दिया गया है, अब आगे का चीज मानिए आप रेडी है कि सर लेक्चर नहीं आ रहा, सर लेक्चर नहीं, सर लेक्चर नहीं, यार, यार ये तो मतलब ये तो हमारा मानिए रेगुलर बेस का काम है, हमारा इंटरेस्ट है इसमें, हम चाहें तो एक दिन में पूरा एनएलएम खत्म कर दूं, सारा लेक्चर डाल दूं, बट आपका पीछे का क्लियर है, ये भी तो आपको ध्यान रखना है ना कि पीछे का चीजें मेरे साथ साथ चल रहा है कि नहीं चल रहा है। और हाँ, अगर ऐसे ही अगर आपको फिर मजे लेने के लिए पढ़ना है तो फिर ये सब एग्जाम वगैरह मत सोचिए, कॉम्पिटिटिव एग्जाम का तैयारी मत कीजिए। मजा लेना है अगर कि सर मजे लेने के लिए पढ़ रहे हैं सर, इधर उधर कुछ समझ में आए नहीं आए, इधर उधर कर चल रहे हैं, तो फिर मत पढ़िए, नहीं निकलेगा यार, मजाक नहीं है। जितना आप टेंशन ले रहे हैं उतना ये टेंशन लेना लायक भी नहीं है, और जितना आप आसान समझ उतना आसान है भी नहीं है। भरोसा नहीं हो रहा है, अभी इस वीडियो को यहाँ ड्रॉप कीजिए, पॉज कीजिए, जाइए एक पेपर डाउनलोड कीजिए गूगल से, कहीं से भी डाउनलोड कीजिए, पिछला साल का पेपर सॉल्व कीजिए, आपसे क्वेश्चन बन रहा है कि नहीं। हाँ, वो भी टाइमर लगा के, ये नहीं कि चार पाँच छः घंटा में बनाए रहे, नहीं, ऐसा नहीं होता है। फील कीजिए अभी से, इस वक्त से खुद को टेबल में बैठा के सोचिए, आप जिस एग्जाम में बैठ रहे हैं वहाँ पच्चीस लाख बच्चा और बैठेगा। क्या आप उनमें से बेहतर है? क्या आप टॉप ट्वेंटी थाउजेंड में आ रहे हैं? अभी खुद से अपने आप को एनालाइज कीजिए। बहुत सारा क्वेश्चन पड़ा हुआ है गूगल में, फेसबुक फेसबुक बोल रहे हैं, गूगल में, यूट्यूब में बहुत सारा क्वेश्चन, प्रैक्टिस के लिए ढेर सारा क्वेश्चन पड़ा हुआ है। हम लोग बहुत सारा क्वेश्चन करवाते हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप कर रहे हैं तो सबसे ये नहीं कर रहे हैं तो पड़ा हुआ है सब। अपने आप को हमेशा नापिए, हवा में मत रहिए, हवाबाजी नहीं करना है। ऐसा नहीं कि मुझे तैरना नहीं आता नदी में उतर गए तो क्या होगा आपको पता है, डूबना पड़ेगा भाई। अगर आपको तैरना नहीं आता है तो नदी में मत उतरिए, नहीं तो किसी और का तो पता नहीं कितने लोग डूबेंगे उसका पता नहीं, लेकिन आप जरूर डूब जाइएगा। हाँ, और अगर नदी में तैरना ही, नदी में उतरना ही है तो फिर तैरना सीख लो। दो काम करो, या तो मत उतरो भाई, डूबना जरूरी नहीं, क्यों डूबोगे यार, या तो फिर तैरना सीखो। आप एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं ना, एग्जाम देना है ना आपको, हाँ सर एग्जाम देना है, एग्जाम हॉल में बैठना है ना, हाँ, एक दिन आपका भी टाइम आएगा, आपका भी एडमिट कार्ड निकलेगा, आपको भी एग्जाम हॉल में बैठना है, हाँ। जब ये सब चीज़ आपको पता है तो क्यों तैयारी क्यों नहीं कर रहे हो? क्यों ऐसे सन्नाटे से वैसे बैठी हुई है, ऐसे निकल जाए क्या एग्जाम? हर साल टफ हो रहा है एग्जाम, हर साल कॉम्पिटिटर बढ़ रहा है। मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ। अभी इसी वक्त से सोचिए, आज से शेड्यूल बनाइए, वर्क कीजिए। अब जिस भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, इसको बोर्ड से भी रिलेट कर सकते हैं आप, उसके हिसाब से सेट कीजिए, टाइम क्लास कैलकुलेट कीजिए, डेली क्लास कीजिए। इतना सारा लेक्चर पड़ा हुआ है यार, सारा लेक्चर्स को कंप्लीट करने में आपको समय लग जाएगा। क्यों आप लोग नहीं कर रहे हैं मुझे तो पता नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन ध्यान रहे हम लोग जो शुरू कर रहे हैं हम लोग तो पढ़ते जाएंगे भाई। हमारा काम है यूट्यूब में वीडियोस अपलोड करना, फ्री में आपको कंटेंट पहुंचाना, ताकि आप नहीं तो कोई और, कोई नहीं तो कोई और फ्री से पढ़ के अगर उसका सिलेक्शन हो जाए तो इससे अच्छी बात क्या हो सकता है। हमारा काम हम करते रहेंगे, ये नहीं कि हम रुक जाएंगे, बट आपको अपना काम तो करना होगा। आप नहीं तो कोई और देखेगा वीडियो, कोई और सिलेक्शन ले जाएगा, फिर आप रह जाइएगा। वीडियोस को देखिए, अच्छे से देखिए, और हर चीज़ को अपना, किसी को हल्के में लीजिए, अपना लाइफ को मत लीजिए यार, लास्ट में आपको झेलना पड़ेगा। फिर ऐसा टाइम आएगा आपका कमेंट भी कोई नहीं पढ़ने वाला है यार। फेल होने के बाद कोई रीज़न वगैरह नहीं सुनने आता है। मानिए अगर गांव में एक बच्चा, एक ही बच्चा अगर क्रैक करता है नीट, सिर्फ एक बच्चा, तो सब कोई जाके मानिए उसका घर में पूछता है, तलाश लेता है, उनसे बातचीत करता है, वो लोग कोशिश करता है कि कैसे निकला भाई, क्या किया, तुम्हारा स्ट्रेटजी क्या था, पढ़ने का क्या था, कौन सा बुक सॉल्व कर रहा था, फिजिक्स में क्या कर रहा था, केमिस्ट्री में कौन सा बुक सॉल्व किया था, कहाँ ट्यूशन लिया था, ऑनलाइन ऑफलाइन, ये सारा उसी से बातचीत होगा। अपने अगर उसी गाँव से सौ बच्चा फेल हो जाए कोई पूछने वाला नहीं है। कोई जाएगा किसी के घर में, अच्छा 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 तुम कैसे फेल हो गया, अच्छा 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 तुम कहाँ ट्यूशन लेके फेल हुआ, कोई नहीं पूछेगा। कौन सा यूट्यूब का वीडियो देख के फेल हुआ, कोई नहीं। आपका लाख एक्सक्यूज कोई नहीं सुनने वाला है। एग्जाम फेल बस खत्म, टाटा बाय बाय। मैं ये नहीं बोल रहा एग्जाम फेल तो आपका लाइफ खत्म, ये नहीं बोल रहा हूं, बट उसके बाद एक्सक्यूज वगैरह कोई नहीं सुनता है। ध्यान रहे, एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, अभी से मस्त रहिए और ज़बरदस्त रहिए क्लास और लेक्चर्स को करते हुए। चलिए हम लोग लेक्चर को कंटिन्यू करते हैं। आज कुछ ज़्यादा ही मोटिवेशन हो गया है, माइंड को रिलैक्स कीजिए और क्लास स्टार्ट करते हैं। जब क्लास में रहे तो प्रेजेंस ऑफ माइंड होना चाहिए, क्लास में ही दिमाग होना चाहिए। बायोलॉजी पढ़ते पढ़ते माइंड में फिजिक्स आ रहा है तो माइंड में थप्पड़ मारिए आप, हाँ ये तो दिक्कत होगा। जब तो मोटिवेशन खत्म, स्टार्ट हो रहा है हमारा लेक्चर। चलिए इस लेक्चर का पहला पार्ट मैं आपको बता ही दिया हूँ। और अभी सॉइल प्रोफाइल्स में जो ऊपर वाला लेयर था यानी ओ टू और ओ वन या फिर जीरो वन जीरो टू, ओ लेयर, उसके बाद ए वन ए टू मिला के ए लेयर था, बी लेयर और सी डी लेयर। तो ये यहाँ तक ये वेदरिंग था और ये डिकम्पोजिशन था। सॉइल प्रोफाइल पांच प्रोफाइल है टोटल सॉइल का। देखिए क्या ओ ए बी सी डी, तो ओ ए बी सी डी या फिर आर। अब देखिए बेस्ट पीएच ऑफ सॉइल यानी सॉइल का पीएच कितना होना चाहिए। पीएच जानते हैं ना आप लोग, एसिडिटी और बेसिसिटी को हम लोग नापते हैं। पीएच जो होना चाहिए एक अच्छा सॉइल का पीएच वैल्यू वो होना चाहिए साढ़े पाँच से साढ़े छः, यानी फाइव पॉइंट फाइव से फाइव पॉइंट सिक्स। ये जो है ये, अ, प्लांट्स को कल्टीवेट करने के लिए यानी पेड़ पौधा वगैरह लगाने के लिए सबसे अच्छा पीएच है इतना। ये लोमी सॉइल का इतना पीएच होता है क्योंकि loamy soil is the best soil, आपको पता होना चाहिए। इरिगेशन मतलब वाटरिंग ऑफ प्लांट, प्लांट्स में पानी देना या फिर मानिए कि सॉइल में पानी देना प्लांट्स के लिए, उसे हम लोग बोलते हैं इरिगेशन। देखिए बच्चों इरिगेशन में नॉर्मल इरिगेशन और एक्सेस इरिगेशन। नॉर्मल इरिगेशन मतलब सॉल्ट पार्टिकल इन सॉइल जो है, देखिए अगर आप नॉर्मली पानी देते हैं, मानिए ये जो है इसमें अगर हम मैं पानी दूं ऊपर से, तो क्या होता है जब पानी देते हैं आप सॉइल में, तो यहाँ पर जो सॉइल में जो पानी जो आप दे रहे हैं, तो अगर आप कम पानी मतलब नॉर्मल पानी दे रहे हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन एक्सेस पानी देने से क्या होता है आप लोग देखे होंगे, जब हम भर भर के गमला में पानी दे देते हैं तो पानी जो है वो ऊपर की तरफ आ जाता है। और आप देखे होंगे पानी ऊपर की तरफ आता है तो वहां पर सफेद सफेद कलर का झाग दिखाई मिलता है। झाग जानते हैं आप, फोम टाइप से सफेद सफेद कलर का यहाँ पर आपको झाग दिखाई मिलता है। यही झाग जो है ये सॉल्ट है। क्या है बच्चों? सॉल्ट। अच्छा देखिए यहाँ पर अगर आप कम पानी दिए हैं, नॉर्मल पानी दिए हैं, तो सॉल्ट यहाँ पर मिट्टी में ही रहा तो सॉइल जो है उसका रूट उसको ले सकता है। अगर आप एक्सेस वाटर दे दिए हैं तो सॉइल पार्टिकल आ गया है ऊपर, ऊपर आ गया तो क्या वो इस प्लांट के लिए अवेलेबल रह पाएगा? नहीं। अगर ये लंबा समय तक ऐसा ही रहा कि सॉल्ट पार्टिकल्स ऊपर ही रहा, सॉल्ट पार्टिकल्स अगर लंबा समय तक बच्चों ऊपर ही रहेगा तो इस प्लांट के लिए सॉल्ट अनअवेलेबल हो जाएगा। सॉल्ट नहीं, क्योंकि यहाँ से तो नहीं ले सकता ना यार, यहाँ से ये प्लांट कैसे लेगा, ऐसे थोड़ी कि मुंडी है ऐसे ले लिया, ये लोग तो रूट से लेता है, जड़ से लेता है, तो ये सॉल्ट यहाँ होना चाहिए। आपने एक्सेस पानी देके रखा है वहाँ रहेगा तो अनअवेलेबल हो जाएगा प्लांट। प्लांट जो है अगर लंबा समय तक रहेगा तो प्लांट डेड हो जाएगा, प्लांट मर जाएगा। इसीलिए एक्सेस इरिगेशन से, एक्सेस वाटर से, पानी देने से प्लांट्स जो है वो मर जाता है। अवेलेबल फॉर प्लांट तो यहाँ नहीं मरेगा। फिर क्या बोल रहे हैं देखिए, अगर हम लोग बात करें डेजर्ट में, अच्छा डेजर्ट में क्या डेट्राइटस होगा? नहीं। क्या डफ होगा? नहीं। क्या डेजर्ट में ह्यूमस होगा? नहीं। तो क्या होगा? ये डीसीबी लेयर होगा, यानी डेजर्ट में इतना डीसीबी ये वाला लेयर होगा, यानी नीचे बड़ा बड़ा रॉक्स होगा, उसके ऊपर छोटा रॉक्स और उसके ऊपर फाइन पार्टिकल्स। तो डेजर्ट में आपको तीन ही लेयर मिलेगा, तीन ही प्रोफाइल मिलेगा। डेजर्ट में आपको ऊपर का लेयर जो है दो लेयर नहीं मिलेगा, ए और बी, यानी Subsoil, Topsoil, वहां तो सॉइल है ही नहीं, फाइन पार्टिकल्स में ही खत्म है। तो डेजर्ट में आपको ये तीन लेयर मिलेगा, बी सी डी। तो बच्चों ठीक है, अभी के लिए इतना ही। ऑलरेडी मोटिवेशन बहुत हो चुका है इस लेक्चर में, तो और क्या मोटिवेशन देना। मस्त रहिए, खुश रहिए, जबरदस्त रहिए। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में वाटर के साथ, पानी के साथ।